हेलो फ्रेंट स्वागत है आपका मनरफ रिटनस पर एक बार फिर से एक नए टोपिक पर नई वीडियो लेकर आपके लिए हाज रहे हैं दोस्तों आस करता हूँ सारे फिटन फाइंड हो अगर आपने मेरे चैनल को इक तक सबस्क्राइब नहीं किया तो जल्दी से चाली इस रेड बटन को दबा दीजिए और इसके पास में अब आपको एक छोटा सा बैल का आइकन नजराने लग गया होगा उसको भी दबा दीजिए उससे मेरे हर एक वीडियो का अपलोड के बारे में आपको सबसे पहले पता चलेगा दोस्तो टाइटल आपने देख लिया है बहुत ही ज़्यादा चर्चा में रहने वाला है खासकर हमारे देश में इस टॉपिक को लेकर बहुत सारे लोग टीनेजर्स ही नहीं अडल्स ही नहीं बलके मिडल एज लोग भी काभी चेंतित रहते हैं और एक अलग ही किसम का डर उनके माइंड में पैदा किया जाता है चाहे वो जिम को लेकर हो चाहे वो वैसे ही रुटीन लाइफ हो उनकी डेली नाइफ हो married life हो, सभी के मन में इस दर को पैदा किया जाता है और हर कोई इस विमारी का जो है mentally शिकार होने लग जाता है जैसे के अपने जगा जगा पर ही इन problems के solutions के बारे में पढ़ा होगा क्योंकि हर एक आदमी के mind को strike करना ही इन शातर लोगों की एक technique होती है जिससे ये आपकी जे में से पैसे निकाल देता है तो ऐसे topics पर हम अपनी आने वाली videos में चर्चा करेंगे आज फिलहाल हम squats और sex के बारे में बात करेंगे क्या really squats लगाने से आपकी जो libido है उस पर असर पढ़ता है sex life पर असर पढ़ता है टेस्टोस्टेरान के उपर असर पढ़ता है तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है फ्लीज अन तक देखते रही है दोस्तो एक छोड़ा सा experience आपके साथ शेयर कर रहा हूँ लगबद दो यार दस किया जब मैंने जिम जाना शुरू ही किया था एक 35-45 की एज के कोई व्यक्ती थे जिम में आई थे वो मेरा positive point था legs मेरी पहले से ही काफी gifted थी और मैं जब मैंने शुरू किया था तब से ही मैं मतलब 80 kg 100 kg के आसपास easily लगा लेता था तो ये मेरी legs strong थी as a beginner जब मैं वो heavy lift कर रहा था तो मुझे उन्होंने notice किया जब मैंने अपना set complete कर लिया तो उन्होंने मुझे side पर बुला कर बताया के भाई जा तो तू अपनी जो है workout को light weight करना शुरू कर दे या फिर squares को हटा दे करना बंद कर दे इस से क्या है आपके lower abdomen और penis और testis पर बहुत ज़्याद है बुरा असर पड़ता है और हमारी body में छोटी छोटी बारी इसी nerves होती है जो उनमें blood flow जो है जाना बंद कर देता है अगर आप heavy lift करते हो तो mind में consumption बन गी लेकिन ठीक था body building के लिए crazy थे जो होगा देखा जाएगा या सभी चीजों का इलाज तो हो जाता है लेकिन कोई problem नहीं आई जब मैं इस line में थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ता गया स्वाल काफी आते थे इस topic से related कोई बोलता था supporter पहन कर लंगोर्ड पहन कर squad लगानी चाहिए लगानी चाहिए तो इसके बारे में भी हम अलग से चर्चा करेंगे उन बातों को लगवग दस साल भी चुके हैं बिगनर्स के questions के related आते रहते हैं लेकिन मुझे कोई directly एक भी व्यक्ति नहीं मिला था जो ये बोले के जो claim करे के ऐसा करने से आपकी जो है सेक्स लाइफ पर असर बढ़ता है लेकिन बात कुछ ही महीने पहले की है जब मैं जिम में ट्रेनिंग कर रहा था तो एक बैज जी आए उन्होंने बूला के मेरे पास भाई आज कल जिम बाले लड़के बहुत आते हैं एक तो वो लड़का लेंग प्रेस लगा रहा था उसकी तरफ उन्होंने इशारा किया और बोले कि जब आप लेंग प्रेस लगाते हो नीचे को जाते हो तो सारा प्रेशर आपके टेस्टिस पर आता है और आपकी जो बारी veins होती है, nerves होती है testis में, वो block हो जाती है इससे मस लूट करता हूँ भई आपकी सोच को किस पागल ने सखा दिया आपको ये बैद गिरी, कमाल करते हैं यार, चलो मुझसे senior थी age में बड़े थे, मैंने simply बोल दिया के भाई मैं आपसे सहमत नहीं हूँ ठीक है, बहस नहीं करूँगा लेकिन ऐसा ऐसा भी चल रहा है हमारी society में, देखो एक simple logic क्या logic बताया, अगर आप ऐसे नीचे बैठ कर, heavy weight उठा कर उठते हो, उससे आपके testis पर, penis पर pressure पड़ेगा leg press लगाते हो, vertical leg press लगाते हो, उससे भी आपके testis पर pressure पड़ेगा, ये कैसा logic हुआ बही, मेरे पास एक research से related कुछ documents है, जिन में से मैं आपके साथ कुछ facts share करने जा रहा हूँ Physiol Shalway का नाम का एक journal है, उसमें बताया गया था, एक study की गई थी, 2010 में University of Kansas Washington University St. Louis University यहाँ पर बताया गया था के एक research में जब आप 10 से 12 repetition light weight का warm up करते हो squats में, ध्यान से सुनिए, squats में जब आप 10 से 12 repetition का warm up करते हो और उसके बाद heavy training स्टार्ट करते हो 5-5 repetition वाली और 10 set लगाते हो बीच में आपने 2 minute का rest रखना है और अपनी maximum mum strength का 70% वाला set लगाना है और ऐसा एक study group त्यार किया गया जिन पर ये study की गई और साथ में एक वैसे normal व्यक्ति थे तो इस study में पाया गया के जो लोगों ने squads इस intensity से regular basis पर की लगाई उनके testosterone level में काफी वड़िया improvement हुई उनकी growth हुई production उनकी भढ़ गई कमाल है यार आप लोग क्या कह रहे हूँ कि उससे libido damage होता है लेकिन testosterone से तो overall growth वड़ती है चाहे वो आप तो health की बात कर ले mental stress की बात कर ले sex life की बात कर ले muscle size की बात कर ले सारा कुछ ही jenets का testosterone पर depend करता है ladies में भी ये वनता है लेकिन वो कम मत्रा में बनता है तो और एक research men's journal एक बहुत बड़ी world famous site है उन पर Thomas King एक coach है worldwide heavy strength training के उन्होंने बताया था कि heavy resistance training करने से आप की जो है testosterone level की improvement होती है बढ़ता है ये और ये भी बात बताई साथ में कुछ exercises उन्होंने recommend की अगर आप अपना testosterone level naturally stimulate करना जाते हो बढ़ाना चाते हो तो कुछ exercises बताई उन्होंने इस list में सबसे पहले नाम आता है squats का फिर आता है deadlift, vent, press, pushups गएरा, so on सभी जो भी मतलब compound exercises होती है तो देख लीजिए ऐसा facts बता रही है कि क्या होता है और हाँ यहाँ पर end में ये बता दूँ मैं ये नहीं कहूंगा के squats लगाने से आपका testosterone level जो है वो बहुत ज़्यादा वड़ जाएगा आपको कोई भी problem हो सकती है अगर आपका testosterone level कम है ये नहीं hereditary problem हो सकती है steroid abuse हो सकता है, कुछ भी हो सकता है drugs abuse हो सकता है तो लेकिन इस से क्या है अगर आप एक normal healthy इंसान हो तो इस से आपको कोई भी problem नहीं आएगी आपका testosterone level या libido कम होने की वज़ाए बढ़ेगा तो इसी लिए याद रखें अगर आप अपनी body की overall growth करना चाहते हैं तो sports को कभी भी skip मत कीजिए I hope आपके कुछ myths इस topic correlated clear हो गए होंगे तो अपने friends के साथ भी इस वीडियो को जल्दी से जल्दी share कीजिए और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो please subscribe कर दीजिए आपका हैसमें कोई नुकसान नहीं है मेरा फाइदा जिरूर हो जाएगा Thank you